तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम आपको एक नया experiment करके दिखा रहे हैं। हालांकि आपने मेरे बहुत सारे experiment दुकान पे तो देखे ही होंगे। आज हम खेतों की तरफ आए हैं और आपको खेतों के भी नज़ारे दिखाएंगे, कैसे यहाँ पे गांव में लोग अपना जीवन यापन कर रहे हैं। और दूसरा आपको experiment भी दिखाएंगे। आप पीछे जो देख रहे होंगे, हमारे पीछे एक solar panel लगा हुआ है जो कि तीन किलो वाट का solar panel है, जिससे कि एक समर चलती है जो कि पानी बाहर आता है और खेतों को दिया जाता है। तो उस, उस इस पैनल का उपयोग आप मल्टीपर्पज़ कर सकते हैं। वो किस तरीके से, वही हम आपको दिखाने के लिए आज यहाँ पे लाए हैं। तो इसमें क्या सीन रहेगी कि ये जो पैनल के वायर आते हैं, इन ये एक पैनल जो है, इसमें एक पैनल आंधी में आंधी आई थी तो टूट गया था। अभी इसमें नौ पैनल हैं, तो एक पैनल का वोल्टेज है चौबीस वोल्ट और नौ पैनल को गुणा करेंगे तो मुझे लगता है वही कोई दो सौ कुछ वोल्टेज बनेगा जाके। तो दो सौ कुछ वोल्टेज डीसी अगर होंगे तो इससे आप काफ़ी इलेक्ट्रिक वाली चीज़ें चला सकते हैं, जैसे कि आप इंडक्शन चला सकते हैं। एक मेरा पीछे video पड़ा भी होगा, आप जाके मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हैं, पीछे आपको दिखाई देगा। आप ड्रिल मशीन चला सकते हैं, मिक्सी चला सकते हैं, सौ वाट का बल्ब जला सकते हैं। हालांकि फ़ैन नहीं चलेगा, फ़ैन होगा आपके पास अगर बी एल डी सी तो वही चलेगा। तो आइए आपको हम दिखाते हैं। हालांकि आज धूप बहुत कम है और संयोग से आज ही का दिन मिला हमें, गलती से हम आ गए या जैसे भी कहिए। तो आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे हम लाए थे एक अपनी दुकान से heater, जो कि दो हज़ार वाट का होता है heater, जो बिजली से चलता है। तो वो heater हम आपको चला के दिखाएंगे कितना गर्म होता है, क्या होता है। हालांकि यहाँ रोशनी की वजह से हो सकता है उसका एलिमेंट आपको लाल ना दिखाई दे, तो हम आपको एक कुछ घास फूस जला के दिखाएंगे कि वो देखिए हीट हो रहा है। और आइए आपको कढ़ाई की एक हमने heater के ऊपर कढ़ाई भी रख रखी है, तो उस पर देखते हैं कि गर्म होता है कि नहीं होता है और कितना इसमें एम्पियर आता है, इसमें प्लाज्मा बन जाता है, वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो हम बोलेंगे कैमरामैन भैया से कि थोड़ा आगे आएँ और यहाँ पे दिखाने की कोशिश करें। और मोहित भाई ये कढ़ाई से थोड़ा हटाओ। तो यहाँ पे इन्होंने पानी डाल रखा है, उबाल बहुत धीम आ रहा है, हम आपको फोकस करके दिखा रहे हैं, शायद दिख रहा हो। तो हल्का हल्का धुआं उठ रहा है, हम उंगली डाल के देखते हैं। अरे बाप रे, उंगली तो मतलब जल जा रही है, इतना गर्म है। और देखिए बहुत महीन उबाल भी आ रहा है।
लेकिन दोस्तों हम इस पे चाह रहे थे कि इस heater से खाना बन जाए, तो खाना नहीं बन पा रहा है। कुछ भी अगर सब्जी बनाना चाहें तो नहीं बनेगी, तो इस वजह से हम इस पैनल को धुलवा रहे हैं। एक बार धुलने के बाद फिर देखते हैं कि इसमें कितना वोल्टेज आता है। अगर सब्जी बनती है तो बनाने की कोशिश करेंगे, आपको दिखाएंगे। और ये हमारे एक सहपाठी हैं, ये धुल रहे हैं, आइए देखते हैं क्या होता है।
तो दोस्तों पैनल धुलने के कुछ टाइम बाद ही आप देख रहे हैं पैनल पे कितनी गंदगी आ गई और धूप बहुत धीम है, देख रहे हैं सूरज एकदम अंधेरे में है। तो हमने फिर डिसाइड किया कि इस पैनल को एक बार कपड़े से पोंछ दिया जाए। तो फिर हमने अपने एक सहपाठी जिनका वजन अड़तालीस किलो है उनको हमने चढ़ाया पैनल के ऊपर और उन्होंने ऊपर के पैनल सारे पोंछ दिए, नीचे के पैनल हम लोग पोंछ देंगे। और उसके बाद फिर देखते हैं कि एम्पियर अच्छा आता है कि नहीं और heater काम करता है कि नहीं। heater अगर अच्छा काम करेगा तो सब्ज़ी पक जाएगी और नहीं करेगा तो नहीं पकेगी। तो ये सब करने के बाद में अब हम आपको चेक कराते हैं। देखिए यहाँ पे कितना मतलब जो है एम्पियर है, देखिए तार में लाइट बन जा रही है, तार जल जा रहा है पूरा, बहुत ज़्यादा करंट बन रहा है। तो आप इस तरीके से मत करिएगा क्योंकि ये रिस्की भी है काफ़ी ज़्यादा। हम लोग तो, तो
देखिए आप अब कितना अच्छा एकदम जो है heater चल रहा है। और ये वही heater है जो अभी चल नहीं रहा था, आलू डाल के मैंने रखे थे और उसमें उबाल तक नहीं आ रहा था। अभी देखिए इसमें लहसुन प्याज क्या जो भी इन लोग ने डाल रखा है मुझे आइडिया नहीं। और आप देखिए ये उसी पैनल के से कनेक्ट है heater और ये देखिए अच्छे से बन रहा है। तो चलिए कुछ टाइम के बाद हम आपको सीन दिखाते हैं, अभी इसको बनने देते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। तो अब देखिए दोस्तों एकदम सब्ज़ी बन के तैयार हो गई, आपको बगल से दिखा रहे हैं, एकदम उबाल आ रहा है देखिए। और जैसे घर में सब्ज़ी बनती है वैसे बन गई है, हमने खेतों में सब्ज़ी हमने बना डाली हम लोग ने। तो आपको जूम करके दिखा रहे हैं, आप देखिए। और अभी चलिए अच्छा एक बार एक काम करते हैं, थोड़ा चमचे से आपको उठा के दिखाते हैं चमचे से। और आप देखिए जैसे घर में सब्ज़ी बनती है एकदम वैसी सब्ज़ी बन गई। तो हालांकि सब्ज़ी बन गई या नहीं बन गई वो अलग बात है, हालांकि तो बन बन तो गई है, लेकिन आप भी अपने solar panel का इस तरीके से मल्टीपर्पज़ उपयोग कर सकते हैं।
तो जैसा कि आपने दोस्तों देखा कि आ, कितना प्लाज्मा बन रहा था। हालांकि इसमें ये प्लाज्मा क्यों बन रहा है, आप सोच रहे होंगे डीसी वोल्टेज है फिर भी इतना हाई क्यों है, तो इसमें एम्पियर काफ़ी ज़्यादा है और एम्पियर और वोल्टेज का एक कॉम्बिनेशन होता है। आपने खान सर का video देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो चलो खान सर की बात हम ही बता देते हैं। एम्पियर क्या होता है? एम्पियर होता है जैसे कि उन्होंने बताया था कि कोई भीड़ आपकी तरफ आ रही है, ये तो हो गया वोल्टेज की कितनी, वो भीड़ कितनी स्पीड से आ रही है, ये हो गया वोल्टेज, और वो भीड़ कितनी ज़्यादा है उसे कहते हैं एम्पियर। तो एम्पियर बहुत ज़्यादा है इसमें, इसलिए ये प्लाज्मा बन रहा है। तो video में बने रहिए और भी हम आपको इंटरेस्टिंग दिखा। अगर आपके घर में भी solar panel का ये बड़ा वाला हिसाब किताब लगा है तो आप इससे सब कुछ यूज़ कर सकते हैं, हालांकि सावधानी रखिएगा। ये डीसी करंट है, एक बार पकड़ेगा छोड़ेगा नहीं। एसी करंट आपको झटका मारता है, डीसी करंट बराबर चलता है, तो एक बार पकड़ लेगा तो मार के ही छोड़ेगा। तो अगर आप नहीं नॉलेज रखते हैं तो experiment बिल्कुल मत करिएगा। ठीक है, मिलते हैं अगले किसी video में, तब तक के लिए बाय बाय।